बिस्मिल्य रिर्मान रुरहीम असलाम अलेकम स्टूरेंट्स कैसे हैं आप लोग अमीदे आप सब खेरियत से होंगे आज हम एक इंपॉर्टन टॉपिक डिसकस करें एंड देट इस गायगर मुलर काउंटर और सम टाइम इट इस काल्ड जी एम काउंटर अब गायगर मुलर क पावर आफ इंकमिंग पार्टिकल्स के उपर है यानि जितना पार्टिकल्स ताकतवर होगा जितनी ज्यादा आयोनिजेशन करेगा उतने ही ज्यादा बहतर तौर पे जी एम काउंटर उसको डिटेक्ट कर सकेगा अगर आप इसके कंस्ट्रॉक्शन वाइज इसके उपर आ यह डिवाइस डिजिटल भी हो सकती है एनलोग भी हो सकती है सेकंड जो दूसरा पार्ट आप डायाग्राम में देख रहे हैं डाट इस दा ट्यूब जो बेसिकली जी एम ट्यूब कहलाती है और यह ट्यूब आने वाले पार्टिकल्स को डिटेक्ट करती है और नबर वन प साइट के ऊपर एक इंसुलेटिंग मेटियल अटैच होता है ताकि इसको होल्ड किया जा सके इसके बिल्कुल सेंटर में एक छोटी सी थिन रॉड लगी होती है यह थिन रॉड नॉमली एनोड यानि पॉजिटिव ली चार्ज है और हमारे पार जो बॉड़ी है इसकी वो होरे फ्रेंट साइट के ऊपर एक छोटी सी थिन माइका विंडो हम अटैज कर देते हैं थिन माइका विंडो का फाइदा यह होता है कि एलफा और बीटा पाटिकल असानी से को क्रॉस करके अंदर वाले एरिये में आ सकते हैं अंदर वाले एरिये में हम हवा को कम करते हैं approximately point one atmospheric pressure हम यहां पे gas को put up कर देते हैं और इस एरिये में हम inert gases along with some quinching gas दो gases का मजमुआ हम apply कर देते हैं normal routine में हम इसके अंदर neon bromine element को fill करते हैं neon और bromine neon जैसा के हम जानते हैं inert gas है bromine हमारे पास molecular two diatomic gas के तोर पे इस्तमाल होता है neon को principal gas कहते है bromine को quinching gas का नाम दिया जाता है अब यहां पे जब भी particle या radiation enter होता है तो यह radiation target atom पे neon को positive और negative आइन में अलग अलग कर देते हैं जो detect करता है और देन ब्रॉमीन extra या जो इसके secondary electrons है उनको खतम करता है इन साइट पे अब देखिए 400 वोल्ट apply के होँए 400 वोल्ट basically neon की ionization से ममूली सा कम है यानि just neon particle इस 400 वोल्ट की वज़ा से ionization के edge पे खड़े होते है तो जब particle enter होता है तो particle energy प्लस यह 400 वोल्ट की energy मिल कर particle को ionize कर देती है let's check out कि हमारे पास geiger molar counter बन्यादी तोर पे वरक करता है तो अगर हम इसके operation के उपर आ जाएं तो let's suppose कि हमारे पास यहां पर जिसना यह आपको dots नजर आ रहे हैं यह तमाम dots हम let's suppose हम represent करते हैं neon और bromine को here outside जो आपकी body is gm counter tube के that is negatively charged and inside this one is positively charged suppose कीजिए यहां से हमारे पास एक alpha particle enter हुआ चुक्के alpha particle size में वजन में interaction में ताकतवर होता है तो हम consider करते हैं कि suppose कीजिए यह किसी neon particle से टकराया तो इसको ionize करेगा और यह आपके पास neon positive line और इस में से एक electron को eject कर देगा चुक्के electron size में वजन में कम होता है सो यह fastly इस point के ऊपर आ जाएगा positive anode के ऊपर जबकि neon outside body के तरफ जाते हुए थोड़ा सा time लेगा यह वो time जो normal routine में neon body तक पहुँचने में इस time को dead time of the GM counter का जाता है क्योंकि जब तक neon यहां पर जाकर अपनी side के ऊपर जाकर attach नहीं होता एक electron को capture नहीं करता तब तक एक pulse मकमल नहीं होती और normal routine में इस dead time को जो के standard time consider किया जाता है it is ten power minus four second इस time के दौरान दौरान हमारे पास अगर कोई भी दूसरा alpha particle system में enter हो ionization produce करे तो counter tube उसको detect नहीं कर सकती normal routine में यह पूरे का पूरा pulse जो है वो one microsecond में complete हो जाती है ताहम sometime हमारे पास counter जो है उसमें neon normal से ज्यादा time लेता है इस outside area तक पहुशने के लिए और इसी वज़ासे इसका dead time microsecond की बजाए ten power minus four second consider किया जाता है now let's suppose जैसे neon ionize होता है electron तेजी से anode की तरफ आएंगे और neon के positive wind outside wall की तरफ जाएंगे अब outside wall पर जाकर ये electron को capture करेंगे और automatic neon दुबारा से एक normal neon atom बन जाएगा यहाँ पे एक pulse जो है वो create होती है और वो pulse outside counter scalars के उपर count की जा सकती है now here come this second element neon के साथ जो हमने bromine को attach किया था उसका काम क्या है real time में जैसे ही neon atom यहाँ पे इस boundary पहुंचता है तो चुके outside boundary negatively charge है तो यहाँ से बहुत सारे electron इस positive के attraction के चकर में यहाँ से jump कर जाते है अब जब वो jump करते हैं इन में से एक electron suppose neon neon से attach हो गया what about these three electrons? यह jump करके boundary से बाहर आगे और यह जब बाहर आएंगे तो उस सुरते हाल में यह negative plate उनको वापस नहीं आनी देगी और यह negative electron तेजी के साथ इस anode के उपर चले जाएंगे जब यह anode पर जाएंगे तो anode consider करेगा कि एक की बजाए चार alpha particles है these electrons जो के हमारे पास neon की बजाए वैसे jump कर गए इनको secondary electrons कहा जाता है sometime यह neon particle यह neon जो atom है यह रस्ते में move करता हुआ element के साथ तक रा सकता है extra secondary electron पर डियूस करता है तो इसलिए इन fake electrons को इस fake reading को रोकने के लिए here come basically the bromine जिसको quinching gas कहा जाता है quinching gas से मराद यह है कि इन electrons को यह bromine atom absorb करती है bromine molecule दो हिस्सों में सपलेट हो जाता है bromine and bromine और certain time के बाद उन electrons को omit करके वापस BR2 बन जाती है चुकि इस काम में यह जो पूरा procedure bromine ने किया इसमें secondary electron को रोका जा रहा है इसलिए इसको कहा जाता है quinching gas और इस पूरे process को quinching process का नाम दिया जाता है commercial GM counters में दो तरह की quinching होती है एक self quinching और दूसरी electronic quinching self quinching यह है कि जो अभी हमने procedure डिसकस किया कि bromine gas आने वाले electrons को catch करेगी और उनको रस्ते में block कर देगी उसको यहां पर नई पहुंचने देगी इसको बोला जाता है self quinching electronic quinching यह है कि यहां पे जो हमारे पास scalar की तरफ से element आ रहे हैं हर एक reading count करने के बाद फॉरी तोर पर इस positive negative को उल्टा दिया जाता है just you can say less than a microsecond हम negative positive pulse को उल्टाते हैं जिस से यहां यह secondary electrons automatically खत्म हो जाते हैं इस procedure को कहा जाता है यह हमारे पास electronic quinching है अब गोर कीजिए जो हमने last discussion की कि हमारे पास जो wilson cloud chamber है वो बल्की है wilson cloud chamber को अर्दफार reset करना पड़ता है wilson cloud chamber हमें count rate नहीं देता तो GM counter यह तमाम चीज़े cover up कर देता है यह small है यह जाज़ा 400 वोल्ट के उपर काम कर रहा होता है इसको मसानिस हम DC बैटरी से इस्तमाल कर सकते हैं यह portable है हम इसको लेकर मुख्लिफ detecting areas के अंदर जा सकते हैं लेकिन इसके अपने नुकसान है और more than यह count rate भी बताता है अब आजाते हैं इसका disadvantage के तरफ नमबर एक अगर incoming particle are very fast अलफा या बीटा पार्टिकल बहुत fast आएंगे तो इसका count rate disturb हो जाता है तो यह slow count rate के लिए बहतर है लेकिन fast count rate के लिए बहतर नहीं है नमबर टू हमारे पास GM counter जब भी हम इसको इसको इस्तमाल करते हैं तो alpha, beta और gamma के लिए some time tubes अलग अलग होती है और बाज वकाद यहां पे जो हमने voltage apply कियो थे alpha के लिए 400 volt बीटा के लिए value different होती है gamma के लिए value different हो जाती है GM counter में यह दो तीन main point इसका quinching effect इसका large dead time इसका different applied voltage का होना और low count rate के लिए सही करना और fast count rate पे disturb कर देना यह इसके basic drawbacks है otherwise यह determine कर सकता है range of penetration power यह determine कर सकता है low count rate यह determine कर सकता है कि आया हमारे पास किस किस किसम के particle आ रहे है और किस speed के उपर आ रहे है सो इसके pro and cons साथ साथ है but it's a very important instrument बहुत जबरदस किसम का detector है जो normally हम nuclear radiation में detection के लिए इस्तमाल करते है काईलिस को किताब से proper पढ़िएगा और गर प्रॉब्लम हो तो आप मेरे साथ discuss कर सकते है